SBI के क्वार्टर टू के रिजल्ट आ गए हैं और काफ़ी शानदार रिजल्ट आए हैं SBI के। और अभी आप लोगों के दिमाग में क्वेश्चन चल रहा होगा क्या अभी जाके बाई कर लेता हूँ SBI को और फिर ये माला माल कर देगा। अभी रिजल्ट भी बहुत शानदार आए हैं। आ, तो ऐसे सारे क्वेश्चनों के आंसर आपको मिल जाएंगे वीडियो के लास्ट तक, अगर आप देखोगे वीडियो को पूरे। और उससे पहले चैनल पर नया तो चैनल को subscribe कर लेना और वीडियो शुरू कर देते हैं। SBI quarter two result, lender report highest ever net profit 7,626 crore up 67%। तो देख सकते हैं रिजल्ट काफ़ी अच्छे हैं। Y on Y Q one Q Y on Y काफ़ी अच्छे परसेंटेज बढ़े हैं, 67% के आसपास बढ़े हैं। लास्ट ईयर सेम क्वार्टर में थे। इनके प्रॉफिट 4,574 करोड़ के आसपास, तो काफ़ी अच्छी बढ़त देखी गई, काफ़ी अच्छे रिजल्ट हैं और काफ़ी देख सकते हो आउट परफॉर्म किया है SBI ने। अगर कंपेरिजन करोगे निफ्टी 50 से और निफ्टी बैंक से, तो इनसे काफ़ी ज़्यादा अच्छा आउट परफॉर्म किया है। और अब सीधे लेके चलता हूँ स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के आ, क्या return पे, और return बता देता हूँ आपको। फर्स्टली देखो, मुझे बताऊँ, मैं बताऊँ, मुझे बैंकों में पसंद है। अगर जैसे आप बैंक लेते हो कि भाई कौन सी बैंक आपको पसंद है TradingBULL बताओगे, तो मुझे भाई सबसे पहले नंबर याद आ जाता है H D F C bank, Kotak bank, I C C I bank और एक्सिस बैंक। ये प्राइवेट बैंक के हैं और मुझे ये four top four private bank काफ़ी पसंद है। हाँ, अगर आप मुझसे पूछोगे पी एस यू बैंकों में कौन सी बैंक पसंद है, तो अ, अ, कोई सी भी बैंक मुझे पसंद नहीं है, बस एक ही बैंक पसंद है, वो है SBI। वो इसलिए क्योंकि SBI को छोड़ के बाकी किसी की परफॉर्मेंस अच्छी नहीं, ना किसी के return अच्छे हैं। और SBI के भी return ठीक हैं, लेकिन अगर कंपेरिजन करोगे टॉप फोर बैंक से तो उससे भाई काफ़ी पीछे रह जाती ये भी। आप return देख लो, आप एक साल में 161% के return आपके एक लाख को बना दिया दो लाख इकसठ हज़ार रुपये। दो साल में 70% के return है, तीन साल में 87, फोर, फोर ईयर में 64 के आसपास, फाइव ईयर में वन हंड्रेड सेवनटीन और टेन ईयर्स में वन सेवेंटी सिक्स परसेंट के return है। तो 10 साल में भाई आपके पैसे को दो लाख छिहत्तर हज़ार किया है, एक लाख रुपए को, तो कोई ज़्यादा इतने खास return है नहीं इसके। और इसके अलावा इसकी पी एस यू बैंकों में और दिखाऊंगा मैं आपको, अ, थोड़ा सा कंपेरिजन करके, हाँ, पी एन बी से कंपैरिजन करके दिखाता हूँ कि कैसे return है पी एन बी के। तो पी एन बी के कोई ज़्यादा खास return नहीं, इसलिए मुझे पी एस यू बैंक के पसंद नहीं है। SBI के तो फिर भी अच्छे हैं, वो तो काफ़ी निगेटिव में return दिए, मतलब 10 साल पहले किसी ने पैसा लगाया होगा तो भाई वो भी नीचे और पहुँच गया होगा उसका। तो ये देख सकते हैं पी एन बी के return. पी एन बी के 10 साल में return है 78% माइनस में, मतलब अगर आ, किसी ने 10 साल पहले एक लाख रुपए लगाया होगा तो 78% मतलब 78,000 उसमें से माइनस कर दो, उतने वही इसके return है, मतलब पैसे को आधे से भी और कम कर दिया इसने 10 साल में। तो इस तरह इसीलिए मैं पी एस यू बैंक पसंद नहीं करता हूँ। लाइक पी एस यू बैंक हो गई, bank of Baroda, Punjab national bank, काफ़ी सारे फ्रॉड की न्यूज़ आती हैं, आ, मतलब हमेशा घिरी रहती हैं फ्रॉड की न्यूज़ से। और SBI भी बचा नहीं, इसमें भी ये न्यूज़ें आती रहती हैं फ्रॉड वगैरह की। अभी रिसेंटली इनके आ, पहले का कोई चेयरमैन थे, उनने भी कोई फ्रॉड व्रॉड किया था, बेशक क्लैरिफिकेशन आ गया था एसबीआई से तो कुछ स्टॉक में गिरावट नहीं हुई थी, लेकिन आते रहते हैं इनमें ज़्यादातर, मतलब जो पीएसयू बैंक की होती हैं। चलो अब बात कर लेते हैं कुछ प्राइवेट बैंकों के रिटर्न की। तो 10 साल में देख सकते हो कोटक के कितने अच्छे रिटर्न है, 715% के, आपके 1 लाख को 8 लाख रुपए के आसपास बना दिया है। और इसके अलावा अगर एच डी एफ सी के देखोगे तो पाँच सौ उनसठ परसेंट के रिटर्न है, 1 लाख को बना दिया आपके छः लाख उनसठ हज़ार। तो अगर टॉप 4 में आप बैंक के देखोगे H D F C, I C I C I, Kotak, उनके रिटर्न काफ़ी अच्छे आपको मिलेंगे कंपेयर करोगे अगर आप पी एस यू बैंकों से। और पी एस यू बैंकों में आपको अगर रिटर्न लेने हैं तो वो एस बी आई बैंक है जो अच्छे रिटर्न देती है, बाकी तो पी एस यू में सब ऐसी ही हैं। चलो अब बात कर लेते हैं चार्ट पर। चार्ट पर तो भाई रिजल्ट बहुत अच्छे आए, तो क्या अभी खरीद लूँगा भाई? 52 वीक हाई के आसपास चल रहा है। आ, मुझे तो डर लगता है मोमेंटम चेस करते हुए, और मैं तो बिल्कुल भी अवॉइड करने के लिए बोलूँगा। ऐसा देखो, मैं एक पहली बार नहीं बोल रहा हूँ, इसमें कई बार मैंने वीडियो बनाई, कई बार बताया। यहाँ पर जब ये स्टॉक भागा था, इसके क्वार्टरली के रिजल्ट आए थे, आ, उस समय लोग कह रहे थे अभी नीचे नहीं आएगा, फिर नीचे आया था। उसके बाद यहाँ पर इसके रिजल्ट आए थे, ये फिर भागा था। उसके बाद कह रहे थे नीचे नहीं आएगा, फिर नीचे आया। तो वही नीचे आता रहता है। अभी रिसेंटली चार सौ रुपये के आसपास हमने डिस्कस किया था इसको, यहाँ पे चार सौ रुपये के आसपास गया था और उसके बाद इसने रैली दिखाई है। तो ऐसा नहीं है भाई कि भाई मौका नहीं मिलेगा, ये लास्ट मौका है, दिवाली है और उसके बाद कभी मौका नहीं आएगा। दिवाली पे ख़रीदना है तो और डिस्काउंटेड स्टॉक पड़े हैं, वहाँ पे ख़रीदारी कर सकते हैं। इतना भागते हुए स्टॉक के पीछे 52 वीक हाई के आसपास चल रहा है तो भाई हम क्यों जाना, आ, रिस्क क्यों लेना। I R C T C की तरह आ, फिर उसमें फंस जाना, फिर बाद में कहना ये क्या हो गया भाई, लॉस कैसे हो गया। तो गलती आप खुद करेंगे और फिर बाद में अगर आप ब्लेम करेंगे I R C T C को या एस बी आई को, तो इसमें आपका ही लॉस है। बाकी जो बड़े-बड़े इन्वेस्टर होते हैं, बड़े-बड़े ऑपरेटर होते हैं, उनका कोई लॉस नहीं है इसमें। और हो सकता है ये यहाँ से रिजल्ट बहुत अच्छे हैं तो एक दो दिन भागे रिजल्ट की वजह से, रिजल्ट की खुशखबरी की वजह से, आ, मतलब दो तीन दिन हो सकता है इसमें तेज़ी रहे, उसके बाद नॉर्मली कामकाज करने लगेगा, नॉर्मली फिर गिरावट होगी। और जब गिरावट होगी तब इसके बाइंग लेवल को डिस्कस कर लेंगे। और ठीक है, अगर आपको पसंद है तब उस समय ख़रीद लेना, अभी के लिए अवॉइड कर सकते हो। और बाकी अगर नीचे से ख़रीद के रखा है तो आप होल्ड करिए, चार सौ रुपये के आसपास जब मैंने डिस्कस करा था, जब मैंने बताया था, तब आप प्रॉफिट को एंजॉय कर सकते हैं। लॉन्ग टर्म के लिए रखना है तो रख सकते हैं, शॉर्ट टर्म लिया था तो भाई जहाँ पे अच्छा लगे वहाँ प्रॉफिट बुक कर लेना। आ, ये देखो मैंने बता दिया है। बाकी यहाँ कहीं ख़रीद लिया है तो भी जब भाई प्रॉफिट हो जाए तो प्रॉफिट बुक कर लेना, कहीं वहाँ से गिरावट आ गई तो फिर आप फंस जाओगे, तो इसलिए प्रॉफिट बुक कर लेना। और यही मेरे व्यू हैं एस बी आई पे। आर एस आई और देख लेते हैं भाई।
आरएसआई देखोगे तो आरएसआई 73 की है, तो ओवर बॉट तो नहीं हुई है, अभी मोमेंटम है तो 80 तक, 80 से ऊपर तक जाती है आरएसआई। कई बार देखोगे देखो अस्सी, 80 के पास गई, फिर नीचे आ गई 80, तो 80 टच करके नीचे मैक्सिमम आरएसआई आ जाती है, तो 80 के पास ओवरबॉट हो जाएगी। और मुझे लगता है जहां स्टॉक भागेगा और आरएसआई 80 टच की, 80, 82, 85, उसके बाद नीचे आ जाएगा, प्रॉफिट बुकिंग आ जाएगी, तो वहाँ पे आप फिर फंस सकते हैं। तो इसलिए अभी आरएसआई अगर 80 के आसपास है तो, तो मैं बिल्कुल भी भाई खरीदारी वहाँ बिल्कुल भी नहीं कर सकता। आरएसआई 30 के आसपास होती है, 30 से नीचे होती है तब फिर भी मैं सोचता हूँ एक बार वहाँ पे वैल्यू बाइंग पिक होती। यहाँ भी आप देखोगे सेल सिग्नल बनने वाला था पर बना नहीं है, तो मुझे लगता है एक दो दिन रिजल्ट की वजह से तेज़ी रह सकती है, उसके बाद हो सकता है प्रॉफिट बुकिंग आए। और इसलिए जो मैंने अपना व्यू है वो बता दिया है और यही कहूँगा, बाकी आपकी मर्जी है, आपका पैसा है और अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से पूछ सकते हैं और अपना एक व्यू बना सकते हैं। सुननी सबकी है, मतलब कई सारे चैनल्स हैं, कई सारे टीवी वाले हैं, न्यूज़ चैनल, कोई target देता है, कोई ब्रोकर भी target देते हैं। सुननी उन सबकी है और करनी अपनी मन से है। ऐसा नहीं कि ब्लाइंडली आप बस टिप्स ले रहे हैं और करते जा रहे हैं, तो ऐसा कुछ नहीं करना। सुननी सबकी, करनी अपनी है। और चैनल अपने आए तो चैनल को subscribe कर लेना, वीडियो को भी दोस्तों के साथ शेयर कर देना। जय हिंद दोस्तों।